इसमें नफरत की, हिंसा की, बांटो और राज करो की राजनीति को भारतीय जनता पार्टी के लोग बढ़ावा देने का काम कर रहे हैं और इसके पीछे एक ही मकसद और एक ही कारण है, इस देश को कमजोर करना। आज महंगाई आसमान छू रही है, महंगाई पर कोई बातचीत और चर्चा ना हो। बेरोजगारी के कारण हरियाणा का नौजवान, उत्तर प्रदेश का नौजवान फांसी लगा के मर जाता है, बेरोजगारी पर कोई चर्चा ना हो। स्कूलों की बदहाली, अस्पतालों की बदहाली खुद भारतीय जनता पार्टी के मंत्री स्वीकार कर रहे हैं, उसके बारे में कोई चर्चा ना हो। बिजली के संकट से पूरा उत्तर प्रदेश त्राहि त्राहि कर रहा है, उसके बारे में कोई चर्चा ना हो। इसलिए प्रायोजित तरीके से नफरत की राजनीति को बढ़ावा दिया जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी अंग्रेजों के फार्मूले पर, बांटो और राज करो के फार्मूले पर चल रही है। इससे उत्तर प्रदेश और देश की जनता को जागरूक होकर, सावधान होकर अपने बुद्धि और विवेक से आगे बढ़ना होगा। और आम आदमी पार्टी ने ऐसा महसूस किया कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा बनाए गए भारत के संविधान की रक्षा के लिए, भारत माता के आन बान और शान की रक्षा के लिए और गर्व से जो तिरंगा हम लोग लहराते हैं, उस तिरंगे की आन बान और शान के लिए आम आदमी पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश में तिरंगा शाखाओं का निर्माण करेगी। इन तिरंगा शाखाओं के माध्यम से हम उत्तर प्रदेश और भारत की जनता को यह संदेश देना चाहते हैं कि हर भारतीय की पहचान तिरंगा निशान और भारत का संविधान। इन तिरंगा शाखाओं में भारत का तिरंगा लगाकर गांवों में, शहरों में, कस्बों में, अपने पार्टी के दफ्तरों में हम लोग तिरंगे के आगे भारत का संविधान हर सभा के पहले पढ़ेंगे और जो सभा आयोजित होगी उसमें किसी न किसी महापुरुष के विषय में उस दिन चर्चा होगी। बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, शहीद आजम भगत सिंह, हिंदुस्तान के तमाम क्रांतिकारियों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, शहीद चंद्रशेखर आजाद, शहीद रोशन सिंह, शहीद राजेंद्र लहड़ी, शहीद अशफाकुल्ला, काकोरी कांड के शहीदों की चर्चा, हिंदुस्तान के आजादी के आंदोलन की चर्चा, अठारह सौ सत्तावन के गदर की चर्चा नियमित रूप से उत्तर प्रदेश के शहर शहर, गांव गांव और कस्बों कस्बों में हम तिरंगा शाखाएं लगाकर भारत की पहचान से, भारत की जो खूबसूरती है, विविधता में एकता भारत की विशेषता, उससे जनता को अवगत कराने का काम करेंगे तिरंगा शाखाओं के माध्यम से। और इन तिरंगा शाखाओं में दस हजार शाखा प्रमुख बनाने का लक्ष्य हमने रखा है, जो आने वाले छह महीने के अंदर हम लोग पूरा करने का काम करेंगे। यानी कि दस हजार शाखा प्रमुख, तिरंगा शाखा प्रमुख उत्तर प्रदेश में छह महीने के अंदर आम आदमी पार्टी बनाएगी और एक जुलाई से तिरंगा शाखाओं का शुभारंभ पूरे उत्तर प्रदेश में हम लोग करेंगे। तब तक जितनी शाखाएं हमारी बन जाएंगी उन उन जगहों पे हम लोग अपनी शाखाएं प्रारंभ कर देंगे। और फिर मैं दोहरा रहा हूं, हर भारतीय की पहचान तिरंगा निशान और भारत का संविधान, इस लक्ष्य को लेके आम आदमी पार्टी उत्तर प्रदेश में आगे बढ़ेगी। इसके साथ साथ नगर पालिका के, नगर निगमों के और नगर पंचायतों के चुनाव आ रहे हैं। संभवतः नवंबर या दिसंबर में होगा। परिसीमन भी चल रहा है, वार्डों का पुनर्गठन भी होगा उत्तर प्रदेश के अंदर। अभी मौजूदा समय में बारह हजार के लगभग वार्ड पूरे उत्तर प्रदेश के अंदर हैं। लगभग सत्रह नगर निगम है जिसमें तेरह सौ वार्ड हैं। लगभग एक सौ अट्ठानबे नगर पालिकाएं हैं जिसमें पांच हजार दो सौ के करीब वार्ड हैं और चार सौ अड़तीस टाउन एरिया यानी कि नगर पंचायत है जिसमें लगभग पांच हजार तीन सौ के लगभग वार्ड हैं। इन सभी वार्डों में और सभी चेयरमैन और मेयर के पद पर आम आदमी पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश में मजबूती से चुनाव लड़ेगी। और इसके लिए आप जैसा जानते हैं कि हमने अभी पूरे पार्टी का संगठन भंग करके रखा है। जिलों के प्रभारी बनाए गए हैं, जो विधानसभा का चुनाव लड़ चुके हैं उनको विधानसभा का प्रभारी बनाया गया है। उनके क्षेत्र में आने वाली नगर पालिकाएं, नगर पंचायत, नगर निगम के वार्ड, वहां पर वार्ड कमेटियों का गठन और वार्ड कमेटी के नीचे बूथ कमेटियों का गठन और बूथ कमेटी के नीचे तीस घर के ऊपर एक मोहल्ला प्रभारी का गठन हम लोग करेंगे। यानी अगर एक बूथ में बारह सौ वोट हुए तो आमतौर पर तीन सौ घर माने जाएंगे और तीस घर के ऊपर एक मोहल्ला प्रभारी बनाएंगे, जो मोहल्ला प्रभारी अपने घर के ऊपर आम आदमी पार्टी का बोर्ड लगाएगा, आम आदमी पार्टी के कुछ मुद्दे लिखेगा, केजरीवाल जी की और अपनी फोटो लगाएगा, आम आदमी पार्टी का नाम लिखेगा और अपने को मोहल्ला प्रभारी के तौर पर लिखेगा और उन तीस घरों में जनसंपर्क का काम उस मोहल्ला प्रभारी का होगा। तो यानी एकदम माइक्रो लेवल पर, जमीनी स्तर पे एकदम नीचे से संगठन की शुरुआत ऊपर के लिए होगी। तो एक मजबूत संगठन का हम लोग निर्माण करेंगे और मजबूती से नगर निकाय के चुनाव पूरे उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी लड़ेगी। अभी आप लोगों ने देखा होगा कि पूरे उत्तर प्रदेश में इस समय जबरदस्त बिजली का संकट है। मैं आज अखबारों में पढ़ रहा था कि बांदा देश का सबसे गर्मी झेलने वाला जिला बना उत्तर प्रदेश का, सैंतालीस डिग्री टेम्परेचर रहा और पूरे बुंदेलखंड में दस दस घंटे, बारह बारह घंटे कटौती हो रही है। यही हालत उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों की है। गांवों में लाइट नहीं है, शहरों में लाइट नहीं, कस्बों में लाइट नहीं। तेईस हजार मेगावाट की जरूरत है और उन्नीस हजार मेगावाट बिजली उत्तर प्रदेश को मिल पा रही है, यानी चार हजार मेगावाट की शॉर्टेज है। और कहा क्या जा रहा है पूरे देश के अंदर, माहौल क्या बनाया जा रहा है, कोल प्रोडक्शन कम हो गया, कोयले का संकट हो गया, कोयला खत्म हो गया, कोयला दो दिन का बचा, कोयला एक दिन का बचा। मैंने माइनिंग में इंजीनियरिंग की है, और कोल इंडिया में काम करने वाले मेरे बहुत सारे मित्र हैं, तो मैंने उनसे जानकारी ली। तो दो साल तक जब कोरोना के समय में इंडस्ट्रीज बंद रही, बिजली का कम उपभोग हुआ, उस समय में कोयले का प्रोडक्शन बंद नहीं हुआ, कोयले का प्रोडक्शन जारी था। कोरोना के संकट के समय में इंडस्ट्रीज बंद रही, लेकिन कोयले का प्रोडक्शन रुका नहीं, कोयले का उत्पादन जारी था। और कोल इंडिया दुनिया की नंबर एक कंपनी है कोल उत्पादन के मामले में, और भारत पूरे दुनिया में तीसरे नंबर पर कोल उत्पादन के मामले में। ऐसे देश में कोयले का संकट पैदा हो गया। कोयले का इतना स्टॉक होता है कोल इंडिया के पास, कोयले का संकट कैसे पैदा हो गया? पंद्रह हजार छह सौ करोड़ रुपए बकाया है राज्य सरकारें, पंद्रह हजार छह सौ करोड़ रुपए का बकाया है राज्य सरकारों के ऊपर कोयले का। यानी कि कोल इंडिया से कोल खरीद लिया गया और राज्य सरकारों ने उनका भुगतान नहीं किया। कितने का? पंद्रह हजार छह सौ करोड़ रुपए का। और यह संकट पैदा क्यों किया जाता है, इसके पीछे की राजनीति को आपको समझना बहुत जरूरी है। इसके पीछे के भ्रष्टाचार को आपको समझना बहुत जरूरी है। यह संकट पैदा किया जाता है, यह प्रायोजित संकट पैदा किया जाता है प्राइवेट बिजली की कंपनियों को फायदा पहुंचाने के लिए। अब यह फायदा कैसे होता है? अब 4000 यूनिट, 4000 मेगावाट की शॉर्टेज है उत्तर प्रदेश में। अब ये 4000 मेगावाट की जो खरीद होगी प्राइवेट कंपनियों से एक्सचेंज में, वो होगी सत्रह रुपए यूनिट, बीस रुपए यूनिट, बाईस रुपए यूनिट, पच्चीस रुपए यूनिट, अनाप शनाप तरीके से, क्योंकि कोयले का संकट पैदा कर दिया गया, बिजली की जरूरत बढ़ गई है, बिजली की जरूरत पूरी हो नहीं रही है, तो साहब हमें तो प्राइवेट से खरीदना पड़ेगा, अडानी से खरीदना पड़ेगा, उनकी पावर कंपनी से खरीदना पड़ेगा, और वो आपको इस संकट की घड़ी में पर यूनिट देंगे सत्रह रुपए, बीस रुपए, बाईस रुपए। और उसकी वसूली किससे होगी? हमसे और आपसे वसूली होगी। यह है भ्रष्टाचार का पूरा खेल।